भी कागज पर कोई सवाल नहीं उठाया गया कि कोई कागज गलत है। तो ये सारे खर्चे हुए हैं, खर्चे अभी जारी हैं, पार्क बन रहा है, बैडमिंटन कोर्ट बन रहा है, पूरे फ्लैट्स तोड़े जा रहे हैं, पूरा एक किला बनाया जा रहा है। किस लिए? आम आदमी पार्टी चलाने वाले लोगों के लिए, उनके मुख्यमंत्री के लिए। क्या ये सही है? विजेंद्र मलिक जी, मेरी आवाज आ रही है?
देखिए नाविका, तब तक
जी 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 आ रही है। देखिए नाविका जी, एक तो मैं निवेदन करूंगा आपसे, पहले पूरी बात कहने का मुझे मौका दिया जाए, तो बीच में बात को मेरी म्यूट ना किया जाए।
चलिए, बिल्कुल म्यूट नहीं कर रही आपको, मैं पूरे 60 सेकंड दे रही हूं।
1942 में घर बना, 80 साल पुराना घर जो जर्जर,
60 सेकंड में अपनी बात कहिए और 60 सेकंड शुरू होते हैं अब।
जी मैं कोशिश करता हूं। 1942 में जो घर बना, लगभग 80 साल पुराना घर, जिसकी जर्जर हालत में चार बार जिसकी छतें गिर गई, उसको रिपेयर करने के लिए इशू ये बड़ा है कि 1200 करोड़ 1250 करोड़ में देश की नई संसद बनाई जा रही है। वो किसका पैसा है? वो देश के उस आम आदमी का, उस टैक्स पेयर का पैसा है जो 8,400 करोड़ रुपए का एरोप्लेन लेकर उड़ते हैं और देश को सामने कहते हैं मैं चौकीदार हूं, मैं जो मैं जो है फकीर हूं। तो 8,400 करोड़ अमाउंट ज्यादा है कि एक 45 करोड़ में जिसमें 12 करोड़ टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है, ये बड़ा मुद्दा है। भारतीय जनता पार्टी पुलवामा में उन, उन जो 40 जवान शहीद हुए उनको 5 हेलीकॉप्टर नहीं दिए, उस लाशों पे बनी हुई सरकार है जिसकी नींव उन लाशों पे रखी हुई है। तो देश के लिए जो भारतीय जनता पार्टी के 4 स्टेट के राज्यपाल रहे और उन्होंने ये खुलासा किया, तो देश के सामने जिस आम जिस एक आम इंसान के टैक्स पेयर का पैसा वहां पे जाता है और देश की भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आने के लिए उन 40 जवानों की जो है लाश के ऊपर अपनी सरकार बनाती है, तो ये देश के लिए बड़ा मुद्दा है।
चलिए, आपके आपके 60 सेकंड खत्म हुए, आपने कोई जवाब नहीं दिया कि 45 करोड़ क्यों, और और आपने कोई जवाब नहीं दिया कि ये सवा सात एकड़ क्यों, आपने कोई जवाब नहीं दिया 8 लाख का पर्दा क्यों।
हमारे देश का बजट 44 लाख करोड़ रुपया, 11 लाख करोड़ रुपए अडानी एक महीने में डुबा देता है, तो देश के लिए ये बड़ा मुद्दा है कि वो 45 करोड़ का घर बड़ा मुद्दा है जिसमें 12 करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट को टैक्स जाता है।
अब शहजाद पूनावाला आपके सवालों का जवाब देंगे और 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 आज आपको अब सुनना पड़ेगा।
तो ये देश के पहलवान सड़कों पे बैठे सड़कों पे बैठे आंदोलन कर रहे हैं, जब वो मेडल जीत के आते हैं तो मेडल जीत के आते हैं तो माननीय प्रधानमंत्री उनके
आपके 60 सेकंड खत्म हो गए, आपका फेडर डाउन। शहजाद पूनावाला।
देखिए, जहाँ पे ये अभी सीमेंट का बता रहे थे ना, मैं आपके दर्शकों को बता दूं, उन्हीं कागजों से मैंने देखा है पूरा आरसीसी का जो कॉस्ट है कंस्ट्रक्शन का।
साथ में फोटो खिंचवाते हैं, कोई नहीं जा रहा है, तो देश का ये बड़ा मुद्दा है। 35 किसान देश में डेली सुसाइड करते हैं, तो देश के लिए ये बड़ा मुद्दा है या जिसको बार बार सैटेलाइट से आप हाथ में मैप से ये घर बन गया, आप कह रहे हैं उसको छुपाया गया।
विजेंद्र मलिक जी, आप आप ऐसा करिए, देश के 5000 मुद्दे लेकर आ जाइए, उन पर मैं एक चर, चर्चा जरूर करूंगी, एक अलग से डिबेट करूंगी।
नाविका जी उस घर को कैसे छुपाया? कौन सा मीडिया था जो कोविड के टाइम पे काम नहीं कर रहा था? आप बताइए कौन सा।
आज का मुद्दा है ऑपरेशन शीश महल, इस पर अगर आपके पास कोई जवाब है तो आपने दिया नहीं 60 सेकंड में, इसलिए अब मैं आपको म्यूट कर रही हूं और बता के म्यूट कर रही हूं क्योंकि आपने तथ्य पर कोई आ, मुद्दे पर कोई तथ्य दिए ही नहीं।
और दूसरी चीजें दूसरी चीजें अभी शास्त्री जी ने ये कहा कि दिल्ली में दवाई की किल्लत है। अरे दिल्ली में तो सभी हॉस्पिटल्स में इलाज फ्री है, दवाइयां फ्री है। दिल्ली में कह रहे हैं पानी की किल्लत है, दिल्ली में तो
म्यूट शहजाद।
सीमेंट का टोटल कॉस्ट जो है आरसीसी का जो पूरा काम हुआ है वो 2.9 करोड़ है। मान लीजिए इसमें एक करोड़ भी जोड़ लो जीएसटी तो चार करोड़ हो गया। अब मैं आपको पूछना चाहता हूं और दिल्ली की जनता से पूछना चाहता हूं, वुड वर्क और ऑर्नामेंटल वर्क पर तीन करोड़ रुपया कुल मिलाकर खर्च हुआ। इटालियन मार्बल ये कहते हैं आम चीज़ है, लगती रहती है। इटालियन मार्बल किसके लोगों के घर में लगता है? पर मुझे बताइए, आठ लाख के दो टॉयलेट सीट, दो टॉयलेट नहीं टॉयलेट सीट, जो कमोड होता है ना, कमोड पर जो आप बैठते हैं सीट जो आती है, वो दो टॉयलेट सीट आठ लाख की, मतलब कितना आलीशान होगा। बेटे का ड्रेसर, नाविका जी, बेटे का ड्रेसर आठ लाख का। दिल्ली में कितने लोग होंगे जिनकी पूरी सैलरी एनुअल आठ लाख नहीं होगी? एक अपने बेटे का एक ड्रेसर आठ लाख का, बेटी का ड्रेसर पांच लाख का, और इसके अलावा भी कई ड्रेसर बने। इसलिए परमिंदर सेठी जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपका तो बहुत ही आलीशान घर होगा, बहुत ही अच्छा ही घर होगा, आपके बेटे के या बेटी का ड्रेसर की कीमत आठ लाख है, और ये जनता के पैसे पे। और क्या बोल रहे, छत गिर रही थी इसलिए ये बनाया गया। छत तीन बार गिर रही थी, चार बार गिर रही थी, आप, बाकी लोग कह रहे थे तीन बार, आपने बोला चार बार गिर रही छत। चलिए एक सेकंड, नहीं आपने नहीं, इन्होंने चार बार बोला है। तो चार बार अगर छत गिर रही थी तो बताइए कि रिकंस्ट्रक्शन किया, टेंडर तो ऑल्टरेशन का निकला है, और उस इलाके में रिकंस्ट्रक्शन करने की कोई संभावना ही नहीं है, वहां पर अलाउड ही नहीं है, बिना प्रॉपर रूल्स एंड परमिशन के डीयूएसी ने मना करके रखा है। तो कैसे रिकंस्ट्रक्ट हो रहा था? और रिकंस्ट्रक्शन का एक कौन सा टेक्नोलॉजी है कि बेटे का आठ लाख का ड्रेसर, दो कमोड आठ लाख के लगेंगे तब जाकर छत टिकेगी? ये कौन सा साइंस है, मुझे टेक्नोलॉजी बताइए।